नमस्कार दोस्तों, मैं रजनीश कुमार पांडे, आप सभी का हर्दिक स्वागत, हर्दिक अभिनंदन करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रैक्टिस स्मोक पर प्यारे दोस्तों, आज के सेशन की सुरुआज साहिर लुधियानवी जी के प्रसिद्ध गजल के साथ करूँगा, जो मुझे बहुत प्रिये है, और कहीं ना कहीं मोटिवेशन सबसे जादा इस दो लाइन से मिलता है, प्यारे दोस्तों, हजारो बर्क उठें या लाखो सेशन की, प्यारे दोस्तों, दस इंपोर्टन कोशन लेकर आया हूँ मैं, जो नहीं सिर्फ करन्ट अफेर्स के पॉंट ऑफ विसे, बलकि इसमें से बहुत ज्यादा इस्टेक पॉर्शन भी आज आज आपको देखने को मिलेगा, तो यदि आप चैनल पर नहीं है, तो प्ल मैंने आप लोगों से एक प्रशन पूछा था, एक कोशन पूछा था, उसका आंसर आप mostly बच्चों ने दिया था पंचायत वाला, तो ये देखके मुझे अच्छा लगता है, और काफी बच्चों की टाइमिंग को लेकर प्राबलम या जो क्वेरी रहती है, तो आठ बजे आप लोगों की संडे को भी हुआ करेगी, संडे को आप लोगों के पास काफी समय रहता है, तो आप लोग देखिए, जो आज नहीं है इस चैनल पर, प्यारे दोस्तों केवल तीन दिन पहले का करेंट अफेर्स ही है अभी, तो उन्हें भी जरूर देखेगा, प्लेलिस्ट में सारी चीज़ें है, अवलेबल है, तो प्लीज जरूर देखेगा और सपोर्ट करना ना भूलें, शुरुआत करते हैं, दमदार शुरुआत करते हैं, पूरे दिन हाप लोगों ने क्या किया, क्या नहीं किया, लेकिन अब जो है थोड़ा सा टाइम स्टडी को दीजिए म मतलब जो उत्सापटनायक है, उन्हें मैलकम आदिसेशिया पुरुषकार दो हजयर तेईस मिला है, वो कौन है, प्यारे दोस्तों, ये जो उत्सापटनायक है, इन्हें हाल ही में मैलकम आदिसेशिया पुरुषकार दो हजयर तेईस के लिए चुना गया है, और ये एक अर जंकरन एक्सिटिशन मतलब भी दिया जाता है ठीक है एक ओफिशल डोक्यूमेंट या इस पीस टाइप वो भी दी जाती है इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे उच्छा पतनायक याद रखेगा उच्छा पतनायक यह प्रतिवर्ष दिया जाता है मैलकम एलिजाबेट अधिशेश्या ट्रस्ट के द्वारा ठीक है जो की चेन नहीं तमिलनाडू में है इसके साथ एक जो सिटीशन दिया जाता है प्राइस मनी दो लाक मैंने आप लोगों को पताया था इसके तहत दो लाक रुपे दिया जात है हर साल यह चेन नहीं में तमिलनाडू में आयुज़ित किया जाता है दा वोड इस एनवली प्रेजेंटेट बाइदा मेटी तो ऑनर दी कोंट्रिबिशन ओफ आउटस्टेंडिंग सोशल साइंटिस्ट इन दा फिल्ड ओफ डेवलोप्मेंट स्टेडिज यदि हम बात कर है तो तमिलनाडू की जो लोकेशन है वो यहां पर है मतलब इतने एरिये में याद रखेगा इतने एरिये में तमिलनाडू की लोकेशन है इसके साथ साथ तमिलनाडू की अगर बात करें तो इसकी जो कैपिटल है इसकी जो कैपिटल है वो क्या है प्यारे दोस्तों चेन न पार्टी है तविए तमिलाडू में तो वह कौन है डिम के याद रखेंग है एसना रख सकते हैं पारटी में भी एम्के आरा और जो ढ़ियंग के इसके साथ साथ जो गवर्नर है जो गवर्नर ए वह है और एन रवी तो ये तमिलाडू से related additional information थी जो आप लोगों को पता होना चाहिए नेक्स्ट कोशन की तरफ बढ़ते हैं Recently India has contributed USD 5 lakh to the United Nation entity for gender equality and the empowerment of women also known as UN Women Headquarter of UN Women is based on प्यारे दोस्तों प्रश्ण है कि भारत ने रिसेंटली जो जेंडर equality language समानता और महिलाओं के जो सशक्तिकरण empowerment के लिए स्युक्तरास्ट रिकाई को 5 lakh अमरीकी डॉलर लगभग अगर बात करें इंडियन करंसी में तो वो 4 करोड संथिंग बैठेगा का योगदान दिया है जिससे स्युक्तरास्ट महिला के रूप में भी जाना जाता है स्युक्तरास्ट महिला का जो मुख्याल्य है वो कहां पर है इसका मुख्याल्य इसका मुख्याल्य कहां पर है नियू यॉक्याल्य में इंडिया एस कोंट्रिब्यूटिट फाइफ लक अमरीकी डॉलर तो यूवन वोमें रिसेंटली अब इसकी अगर बात करें देखें इससे अगर हम इंडियन करंसी में बातें तो लगभग चार करोड रुपे आएगा तो यह भी पूछ सकता है ठीक डादोनेशन हैस बीन रिसीवड बाइस सीमा सामी बहुस्टी अंडर सेक्रेटरी जनरल एंड एक्जेक्यूटिव डाइरेक्टर ओफ यूवन वोमें इसके साथ साथ जो रूचीर रूचीरा कंबोज इंपोर्टेंट परसनलिटी य यादो रखेगा हैड़ को यह स्टानलिट एक्जेक्यूटि यूवस में है düsty डायरेक्टर की बात करें तो सीमा सैमी बहुस्टी टियूटिव डायरेक्टर है इसके साथ-सके बारे में भी थोड़ा सेडीशनल हम लोग दिल लेंगे कैसे याद रखेंगे प्यारे दोस्तों जो जो युनाइटिड नेशन है उसके उसकी जो छे पार्ट्स हैं इंपोर्टन पार्ट्स है छे प्रमुक अंग है जिसमें से पाच का जो मुख्याले है जिसमें से पाच का मुख्याले है नियो यॉक में है इन छे में से पाच का मु है बाकी पांच का नियू यॉयोक में है तो यह कुछ अडिशनल इंफोर्मिशन थी अगले कोशन की तरफ बात करें विश्व लीवर दिवस प्रतिवर्स कम मनाए जाता है वर्ड लिवर डे इस अब्जर्व अन्वली ऑन विच डेट ट्वंटी फॉंटी नाइंटीन या करन मतलब यह जो है जाग- को बढ़ें लिवर के बारे में जैनकारी लोगों तक जाए इस से बचाव करें इसलिए यह ये जो है दिन मनाया जाता है लिवर की बात करें तो यह हमारी बॉड़ी का सेकंड़ लारजसेस्ट और सेकंट मोस्ट कॉम्प्लेक्स ऑरग Falls साथ ब्लट शूर को रिगुलेट करता है बॉक्सीों करता है production को बनाने में हेल्प करता है और blossoms at framed it to be vigilant doर एगुलर लीवर चैक आप प्र टो फैट नहीं होना चाहिए पिर रवावित करता है नेंग्स प्रशन की तरफ मघंगे लेकर के लिए लेकर आप आएं संगठन से समर्धी campaign with an aim to हाल ही में भारत सरकार ने निम्न में से मतलब कौन सा अभियान शुरू किया है जिसका संगठन से सम्रद्धी है तो यदि हम इस प्रश्न की बात करें तो इसका अंसर सी है संगठन से सम्रद्धी campaign government of India ने रिसेंटली जो है वो लॉंच्ट किया है ठीक है तो ब्रिंग मार्जनलाइज रूरल वुमें इन्टू सेल्फ हैल्प ग्रूप जो स्वाइस सहाइता समू है उसके नेट्वर को बढ़ाने के लिए यूनियन मिनिस्टर अफ रूरल डवलपमेंट गिरी राज सिंग्ग हैस लॉंच्ट दस अंगठन से सम्रद्धी केंपेंट इन न्यू देली इट विल एंपावर मार्जनलाइज रूलर हाउस होल्ट बाइब ब्रिंग इन्टू दा फोल्ड ओफ सेल्फ हैल्प ग्रूप यदि बात करें इसका जो टार्गेट है वो दस लाखम दस करोड याद रखेगा इसका टार्गेट दस करोड महिला को इस सेल्फ हेल्प ग्रूप से जोड़ना है वर्तमान में कितना है यह नो करोड यानि कि एक करोड को और जो है जोड़ना है ठीक दिस स्पेशल ड्राइब विल कंटीन लियू तिल ठाटी जून ट्वंटी ट्वंटी थर्ड इसके साथ साथ गवर्मेंट ओफ इंडिया का एक उद्देश और भी है कि सेल्फ हेल्फ ग्रूप से जूड़कर महिलाएं प्रती वर्ष मतलब पर एनम एक लाख रोपे तक का अपना जो है वो सेविंग या अपनी जो है कमाई कर सकें अगले प्रश्ण की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कल एक दो के लिए है यह वाली करन्ट अफेर्स बैंकिंग के लिए है यह वाली करन्ट अफेर्स रेगुलेटरी बोडिस के लिए यह वाली करन्ट अफेर्स से के लिए इस तरीके से नहीं जो चल रहा है जो भी चर्चा में वो सारा करन्ट अफेर्स और वो कोई भी एक्जाम पूछ है अगला कोश्चन एस पर दा लेटेस्ट न्यूज इंडिया हैस एक्वाइड आर्ममेंट्स वोर्थ ओवर 300 मिलियन अमरिकी डॉलर फ्रम विच कंट्री टू आर्म इट MS60 रोमियो चॉपर्स मतलब भारत ने अपने MS60 रोमियो हेलिकॉपर को लैस करने के लिए किस देश से 300 मिलियन अमरिकी डॉलर से अधिक मुल्य के हतियार प्राप्त किये हैं तो इसका उत्तर है यूएस से याने की कि भी कि बात करें इसकी तो इसमें देखिएगा यह थोड़ा सा इसको आप लोग देख लीजेगा और दूसरा एक प्रश्ण ओर था आप लोगों का की पीपीटी को लेकर तो इसकी पीपीटी आपको हमारे चैनल के प्रेक्टिस स्मोक के जो टेलीग्राम ग्रूप है वहाँ पे अवलेबल होगी तो यह सारी चीजी आप क पढ़के अपने आप नोट्स बना पाएं अगला कोश्ण विच अमंग दी फॉलोविंग इंडियन आंप फोर्सीज हैस कंड़क्टेड औरीजनल पॉल्यूशन रस्पॉंस अक्सरसाइज ट्वंटी ट्वंटी थर्ड निमन में से किस भारतिय सस्त्रबल ने एक रीजनल पोलूशन रेस्पॉंस एक्सरसाइज आयोजीत किया है तो उसका उत्तर है इंडियन कोस्ट घाइड इंडियन कोस्ट गाड जिसका हैट्वेटर कहां पर है प्यारे दोस्तों निउग डेली में तेट इसकी अगर हम लोग बात करें तो इसने मतलव इंडियन कोस्ट गाड ने यह exercise को किया है और इसके साथ साथ इसका जो एम है वो है pollution response efficiency to the region comprised of a simulated oil spill from a crude oil tanker of kakinada additional information headquarter new Delhi है और जो इसके डाइरेक्टर जनरल है Indian Coast Guard के वो है राकेश पाल जो की senior IPS officer भी है mangrove pit words mentioned in the news recently is found in which of the following parts of India हाली में समाचारों में लेखित जो mangrove pit पक्षी भारत के निमनों में से किस भाग में पाए जाते हैं तो वो है Eastern part Eastern की बात करें तो यह भारत के मतलब पूर्वी भाग में पाए यहां थोड़ा सा इस चीज को देखेंगे हम लोग यह जो उडिसा में हैं उडिसा में पाए गए हैं यदि उडिसा की location की बात करें तो हम लोग देख सकते हैं मतलब इस तरीके से तो यह Eastern part कहलाएगा भारत का यहां पर यह जो है मैंग्रोव पित बर्ट्स जो है है और इसकी जो है मतलब कहीं ना कहीं पक्षियों को बहुत आटा इखटा किया जा रहा है इंडिया फॉस्ट मैंग्रोव पित्वार्ट कैंसर्स एस बीन इन दा भीतरकणी का नेशनल पार्क इन उडिसा एक अडिशनल इंफ्रमेशन ओर कि भीतरकणी का नेशनल पार्क भारत के किस स्टेट में है तो वह है उडिसा में ठीक है तुश्टेड़ी दा पोपुलेशन एनालेसिज फिस बर्ट अ टोटल ओव 179 इन्डिवीजुल मैं सिक्रिटिव बाद करें इन मैंग्रो पित बार्ट की तो सत्रे से 19 सेंटिमीटर तक जो है इनका मेजर मतलब इनकी हाइट है लेंथ है और अगर वेट की बात करें तो यह केवल 25 से 65 ग्राम तक के बहुती छोटे छोटे प्यारे प्यारे पक्षिये होते हैं यह इंसेक्ट को खाते हैं ठीक है इट्स वाउंड इन इस्टान पार्ट ओफ इंजा इस्पेशली एन ओडिसा एंग वैस्ट बेंगाल अलोंग विद कंट्रेस लाइक बांगलादेश मलेशिया म्यानमार सिंगापूर एंड थाइलेंड अगर हम बात करें आई यू सी एन के स्टेटस की तो उसने इसे जो है संकट गरस्त प्रजातियों में रखा हुआ यू सी एन क्या होता यह होता इंटरनेशनल यूनियन ऑफ कंजर्वेशन ऑफ नेचर टेक तो आई यू स येन और यू सी एन जो है डाटा बुक जारी करता है रेड डाटाबुख में जो भी विश्वी की संक्कट रस्त प्रजातियों हैं या जो समाप् ठोने की स्थिति में हैं उन्सबकी घ्लम सुची जारी करके उन् ρ करके मतलब एक इस्टीर ग्रस्ट दिया जाता है तो यह जो मैंग्रोपित बाड़ से इसे आई यू से यन ने मतलब संकट ग्रस्ट सुची में रखा हुआ है अगला प्रश्ण कौन सा भारते सहर इश्याइज चेंपियंशिप ट्रोफी 2023 होकी टूनार्मेंट की मिजबानी करेगा विच इंडियन सिटी विल होस्ट दा एशियन चेंपियंश ट्रोफी 2023 होकी टूनार्मेंट चेंड़ी न्यू दैली ग्वालियर भूवनिश्वर बहुत ही ईजी प्रश्ण है यह तो इसका आंसर है को थोड़ा सा देखेंगे तो चेंड़ी यह एशियन चेंपियंशिप प्रोफी को होस्ट कर रहा है इस टूनार्मेंट को सेवन्ट एडिशन है इसका जो की थर्ड से ट्वेल्ट अगस्त तक चलेगा ठीक है और यह चेंड़ी में पहली बार आयो जित होगा ठीक है जब से यह एशिया कप बना है 2007 से तपसे चेंड़ी में पहली बार होगा देशन चेंपियंशिप क्रोफी वाज लास्ट हैल इन धाका बांगलादेश जिसमें से साउथ कोरिया ने जपान को फाइनल में हराया था एंड्रियू रूबलेव हैस रिसेंट्ली वोन दा मैन सिंगल इसमें देखेंगे इसका अंसर है रशिया ठीक ये जो है रशिया से बिलॉंग करते हैं ये और ये देख लीजेगा अगला हूँ हैस बिकम दफर्स इंडियन फीमेल क्रिकेटर तो बी नेम्ड और विस्जन क्रिकेटर ऑफ दा इयर ठीक दिप्ति शर्मा इसम्रति मंधाना पूनम यादव या हर्मन प्रीत कोर तो ये हर्मन प्रीत कोर है जिसे विस्जन क्रिकेटर ऑफ दा इयर से नामित होने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर है विस्टेन क्रिकेटर अलमांक हैस रिलीजड दा लिस्ट अफ टोप फाइफ क्रिकेटर्स ओफ दा ये 2022 रिसेंटली ठीक है जिसमें से अगर हम बात करें सुरिकुमार यादव की तो येनोंने T20 क्रिकेटर ओफ दा इयर का इने खिताब मिला है हर्मन प्रित कोर पहली भारतिय महिला है जिन्होंने इस तरीके से मतलब उपलब्धी हासिल की है ठीक ये देख लीजेगा ठीक तो दस महत्मौन प्रश्ण जो थे आज के आपने देखा होगा स्पोर्ट से भी जैसे कि अगर हम बात करें कल वाली जो क्लास हुई ती उसमें मिनिस्ट्री से संबंधित कोश कर रहा हूं ताकि आपका इस्ट्रेक्ट वाला पोर्शन भी थोड़ा थोड़ा मतलब रन में रहे याद रहे ठीक तो आज की क्लास को यहीं मतलब करते हैं कल फिर मिलते हैं अगली क्लास में कल फिर मुलाकात होगी तब तक खूब मन लगा कर पढ़ाई करते रहे हैं या मैं आप खुद भी नहीं चाहते कि इस तरीके से मतलब फेल्योर मिलें तो खूब मन लगा कर पढ़ाई कीजिए जो भी आप पढ़ रहे हैं थोड़ा सा करन्ट अफेस को टाइम जरूर दीजिए थोड़ा सा हमारे साथ टाइम इस्पैंड कीजिए ताकि कुछ और ज्य कात होगी तब तक के लिए खोब मन लगा कर पढ़ाई कीजिए जय हिंद जय भारत